देखिए, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बांग्लादेश से लेके कनाडा देश के किसी भी कोने में भारतीय अगर संकट में रहते हैं और देशवासी संकट में रहते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी उनके साथ खड़े होते हैं। जब भी हिंदुओं के ऊपर हमला होता है, हिंदू होने पर, भले वो बांग्लादेश हो गया या कनाडा हो गया, आदरणीय प्रधानमंत्री जी उसके बारे में बोलते हैं, चिंता व्यक्त करते हैं और एक्शन के लिए आह्वान करते हैं। परंतु पीड़ा की बात यह है कि नेशनल इंटरेस्ट के मुद्दे पर जब सभी पार्टियों को एकजुट होना पड़ता है, प्रियंका वाड्रा जो 10 ट्वीट्स करती है गाजा के ऊपर, राहुल गांधी जो माइनॉरिटीज की बात देश में करते हैं, जब भी हिंदुओं के ऊपर बांग्लादेश से लेकर कनाडा में हमला होता है, ये सब लोग चुप्पी साधते हैं। इससे ये समझ में आता है कि इंडियन ऑपोजिशन के लिए, कांग्रेस पार्टी के लिए हिंदू लाइव्स डोंट मैटर।